सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच के लिए भारतीय टीम ने बदल दिए अपने ओपनर। अब इस खिलाड़ी को मिला है ओपनिंग करने का मौका। दोस्तों, किस ओपनर बल्लेबाज को किया गया है टीम से बाहर और उसके जगह किस खिलाड़ी को मिला है मौका, आपको बताएंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग क्रिकेट की सभी अपडेट पाना चाहते हो तो वीडियो को दिल से लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरा टेस्ट मैच 17 फरवरी को सुबह साढ़े नौ बजे से दिल्ली में खेला जाएगा, जिसके लिए दोनों टीमें पूरी तरह से तैयार हो चुकी हैं। लेकिन इसी बीच एक बहुत ही बड़ी खबर सामने आ रही है कि दूसरे टेस्ट मैच के लिए भारतीय टीम ने अपने ओपनर बल्लेबाज को बदल दिया है। दरअसल दोस्तों, लगभग पिछले दो सालों से केएल राहुल बहुत ही खराब फॉर्म से गुजर रहे हैं। उनके बल्ले से एक भी बड़ी पारी नहीं निकल रही है। यहाँ तक कि केएल राहुल एक एक रन बनाने के लिए भी तरस रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में भी केएल राहुल फ्लॉप साबित हुए थे, जिसके वजह से केएल राहुल को दूसरे टेस्ट मैच से बाहर किया जा सकता है और उनके जगह शुभमन गिल को मौका मिल सकता है। दोस्तों, आपको बता दें कि शुभमन गिल अभी शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले ही शुभमन गिल ने न्यूजीलैंड के खिलाफ वनडे में डबल सेंचुरी और टी में सेंचुरी लगाई थी। इनके शानदार फॉर्म को देखते हुए रोहित शर्मा केएल राहुल को टीम से बाहर करके शुभमन गिल को ओपनिंग करने का मौका दे सकते हैं। दोस्तों, आपके हिसाब से दूसरे टेस्ट मैच में केएल राहुल की जगह शुभमन गिल को मौका मिलना चाहिए या फिर नहीं, कमेंट करके जरूर बताएं।